तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है। देखो बेसिकली इसमें कहा जा रहा है कि एक magnetic field, electromagnetic wave जो है, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो ऐसे दिया हुआ है, उसका मैग्नीट्यूड भी दिया हुआ है और डायरेक्शन भी दिए हुआ है। यहाँ जे कैप देख रहे हो, डायरेक्शन भी मैग्नेटिक फील्ड की देखो जे कैप दिया हुआ है। तो इससे मुझे पता करना है इलेक्ट्रिक फील्ड की एक्सप्रेशन कितनी होगी। देखो बहुत अच्छा सवाल है और इसको करो ऐसे। देखो यहाँ से जे कैप पता चल रहा कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जे, तो ये electromagnetic wave जो ट्रांसवर्सल वेव होती है उसका इक्वेशन होता है A sine omega T omega T plus minus K X इस फॉर्मेट में होता है। अब इसको जो मैग्नेटिक फील्ड है यहाँ पर तुम देख रहे हो, यहाँ पर प्लस है, तो जब ये प्लस होती है तो वेव जो है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में ऐसे जाती है, ठीक है। तो यहाँ से जो मैग्नेटिक फील्ड है अगर मैं उसको ऐसे लिखूँ, magnetic field B equal to B naught sine यहाँ से ओमेगा टी प्लस के एक्स इस फॉर्मेट में अपनी जो इक्वेशन है मैग्नेटिक फील्ड की वो दी हुई है। तो अगर आप सबको पता है कि ये जो वेव होती है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जाती है, मतलब जो डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन है S vector one upon F mu naught और ई क्रॉस बी होता है, तो इससे हम डायरेक्शन पता कर लेते हैं, ठीक है ना। तो इससे हम डायरेक्शन, तो एस वेक्टर तो क्लियर हो गया, वेव जा रही है positive X axis, this is the positive X axis में वेव जा रही है। तो अगर पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ जे कैप में है तो वेव जा रही है इधर पॉजिटिव एक्स एक्सिस में, एस वेक्टर इधर हो गया, और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो ऑब्वियसली बी वेक्टर यहाँ से दिया ही है, जे कैप है। तो ऑब्वियसली जो है जब क्रॉस प्रोडक्ट करोगे, यहाँ से ई क्रॉस बी करो, राइट हैंड को, राइट दाहिने हाथ को ई की डायरेक्शन में रख के, ई की डायरेक्शन में रख के बी की साइड घुमा दोगे, बी की साइड घुमा दोगे तो जो थंब आएगा वो ऊपर आएगा, ठीक है ना। तो ये जो ऊपर है वो अपना एस वेक्टर देगा। तो तुम्हें ई की साइड में रख के बी की साइड घुमाना है। तो ई की अब दो ही डायरेक्शन पॉसिबल है क्योंकि तीनों परपेंडिकुलर है, S perpendicular to E perpendicular to B. जब ये तीनों परपेंडिकुलर है तो या तो जब ई है या तो बोर्ड के अंदर आएगा, बोर्ड के बाहर आएगा, लेकिन जैसे हाथ बोर्ड के अंदर रखोगे और फिर ई क्रॉस बी करोगे, ठीक है, तो जब हाथ बोर्ड के अंदर, बोर्ड के अंदर रखोगे और ई क्रॉस बी करोगे तो एस की साइड नहीं जाएगा क्योंकि ये ऊपर है। तो अगर बाहर रखोगे यहाँ और बाहर रखोगे तो ई क्रॉस बी करोगे तो अपन को मिल जाएगा के कैप की डायरेक्शन, समझे। तो के कैप की डायरेक्शन यहाँ से मिल जाएगा, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो के की डायरेक्शन में जा रही है, या जब ये दोनों पॉजिटिव हैं, ये दोनों पॉजिटिव हैं तो के की डायरेक्शन में आया। अगर ऐसे आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे कर लो ना, देखो एक और तरीका है ना, आई यहाँ से जे और ये आता है के, तो यहाँ से एस जो है वो आई कैप है और ई तुम्हें पता नहीं है यहाँ, तो यहाँ तुम अगर आ, यहाँ तुम देखो, यहाँ तुम के रखोगे, के क्रॉस जे करोगे तभी तो आई आएगा, समझे। तो ये अपना ई आ गया, ये अपना बी आ गया, ये अपना एस आ गया, ठीक है ना। तो के क्रॉस आई करोगे तभी तो जे आएगा। तो ये जो है पॉजिटिव के के में वेव जा रही है, मतलब या तो ये कभी सही नहीं हो सकता, ये कभी सही नहीं हो सकता, या तो थर्ड सही है या तो फर्स्ट सही है, ठीक है ना। अब देखो जो एम्पलीट्यूड है, इलेक्ट्रिक फील्ड की एम्पलीट्यूड निकालो, मैग्नेटिक फील्ड की एम्पलीट्यूड यहाँ दिया हुआ है थ्री इंटू टेन की पावर एट, ये देखो बी नॉट की जो वैल्यू है ये है थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट। तो यहाँ पर तुम देखोगे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो सी टाइम्स मैग्नेटिक फील्ड होती है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की एम्पलीट्यूड जो है वो यहाँ से तुम देखोगे तो थ्री इंटू टेन की पावर एट लाइट की स्पीड और थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट, तो ये कट गया, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की एम्पलीट्यूड आ गई नाइन। तो यहाँ से तुम देख रहे हो अपना थर्ड ऑप्शन सही नहीं है, करेक्ट ऑप्शन इज अपना फर्स्ट। फेज चेंज नहीं होता है, तो बी केयरफुल, जो अंदर वाली क्वांटिटी है उसमें कोई चेंजिंग नहीं आएगी, ठीक ना, अंदर वाली जो क्वांटिटी है उसमें कोई चेंजिंग नहीं आ सकता। Thank you.